Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम जानेंगे सुमत नाम का मतलब। अगर आप अपने बच्चे का नाम सुमत रखने की सोच रहे हैं तो पहले उसका मतलब जान लेना ज़रूरी है। आपको बता दें कि सुमत का मतलब बुद्धिमान, बुद्धि के साथ एक अच्छे स्वभाव होता है। सुमत नाम रखने से आपका बच्चा भी इस नाम के मतलब की तरह व्यवहार करने लगता है। आपको बता दें कि अपने शिशु को सुमत नाम देकर आप उसके जीवन में सकारात्मक संभावनाओं को बढ़ा सकते हैं। वेदों में भी ये बात कही गई है कि शिशु को सुमत नाम देने से पहले माता पिता को इसकी पूरी जानकारी लेनी चाहिए। माना जाता है कि सुमत नाम वाले व्यक्ति के स्वभाव में बुद्धिमान, बुद्धि के साथ एक अच्छे स्वभाव होने की झलक देख सकते हैं। सुमत नाम की राशि कुंभ होती है। भगवान शनिदेव और हनुमान जी को कुंभ राशि का आराध्य देव माना जाता है। कुंभ राशि के सुमत नाम के लड़कों की उत्तेजना और परिसंचरण को यूरेनस ग्रह द्वारा नियंत्रित किया जाता है। अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार जनवरी और फरवरी में इस राशि के सुमत नाम के लड़के पैदा होते हैं। सुमत नाम के लड़के गुस्सैल प्रवृत्ति के होते हैं। इस राशि के सुमत नाम के लड़के अंगों में सूजन, गठिया, अस्थमा और हृदय रोगों से पीड़ित हो सकते हैं। सुमत नाम के लड़के अकलमंद, ऊर्जा से भरपूर और परोपकारी होते हैं। इन्हें दोस्ती करना पसंद होता है।
सुमत नाम का शुभ अंक। जिनका नाम सुमत है, उनका शुभ अंक आठ होता है और वे शनि ग्रह के अधीन रहते हैं। सुमत नाम वाले लोग धन की बचत करने में निपुण होते हैं, इसीलिए इनके पास हमेशा धन रहता है। सुमत नाम वाले लोग अपनी शर्तों पर जीते हैं, ये अपने नियम खुद बनाते हैं। लकी नंबर आठ वाले लोगों की संगीत में काफ़ी रुचि होती है। ये दूसरों की मदद या भाग्य से नहीं, बल्कि अपनी खुद की मेहनत और प्रयासों से सफलता प्राप्त करते हैं। इस अंक वाले लोगों का स्वभाव काफ़ी दयालु होता है। इन्हें सफलता देरी से प्राप्त होती है। सुमत नाम के व्यक्ति का व्यक्तित्व। सुमत नाम के लोगों की कुंभ राशि होती है। सुमत नाम के लोग आत्मनियंत्रित और प्रतिभावान होते हैं। कुंभ राशि के लोग खुद पर बहुत गर्व करते हैं क्योंकि इनमें बुद्धि की कोई कमी नहीं होती है। सुमत नाम के लोगों को समझ पाना सबके बस की बात नहीं होती है। कुंभ राशि के लोग समाज में अच्छा व्यवहार करते हैं, लेकिन मित्र बहुत ध्यानपूर्वक चुनते हैं। सुमत नाम वाले लोगों का व्यक्तित्व सहानुभूतिपूर्ण होता है और ये हमेशा ज़रूरतमंदों की मदद करते हैं। इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching my videos.